दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए टेकनाव रिव्यू को और बिल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए नमस्क्रा दोस्तों आपको स्पागत है टेकना और विए में और आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगी एवार्ड अपकमिंग ऑनर 9X और 9X Pro जिया दोस्तों ये फोन लाँच हो गई है चाइना में और बहुत ही जल्दी इस महिने के आखिर में या फिर अपकमिंग मन्द में ये फोन्स लाँच हो जागा इंडिया में भी और 9X की जो प्राइस लखी गई है चाइना में वो है 13.99 चाइनीज यान जो कि अगर आप कंवर्ट करते हो तो इंडियन रुपीस होता है 14,000 और जो फीचर्स के साथ और 9X लाँच हुई है ये काफी टफ कमपेडिशन देरी है Realme X को तो आज के इस वीडियो में चलिए ओवराल कंपेर कर लेते हैं दोनों फोन्स को और अगर आपको चाहिए बिटा वैल्यू फो बानी डिवाइस तो इन दोनों फोन्स में से कौन सा देगा आपके लिए बेस्ट देखते है अज के इस वीडियो में पर वीडियो पे बनने से पहले हमारे इंस्ट्रीग्राम को फॉलो कर लीजिए तो स्टार्ट करता है दोनों फोन्स की डिजाइन के साथ याल्मी एक्स में हमें मिलता है पॉली कार्बोनेट बैक यहांपर ग्लास फिनिश नहीं है और इस पोन की साइड में है प्लास्टिक फ्रेम्स जब कि Honor 9X में आपको मिलेगा ग्लास वा इख देफिनलि इस छोन में अपको मिलेगा प्रीमियमनेस और इसके साथ साथ प्रीममें हो इस वोगा मिटलिक फ्रेम्स भी So design-wise premiumness आपको मिलेगा Honor 9X में पर अगर बात की जाए, display की तो वो बेटर है in Realme X Realme X में full view AMOLED display जबकि Honor 9X में AMOLED display नहीं है यह पर आपको मिलता है IPS display दोनों ही phones में आपको मिलता है full view display लेकिन क्योंकि Realme X में AMOLED display तो quite naturally इसके display quality काफी bright and punchy होगा as compared to Honor 9X और इसके साथ साथ ही Realme X में आपको मिलता है in-display fingerprint scanner जबकि Honor 9X में है side-mounted fingerprint scanner पर दोनों ही phones में pop-up selfie camera यानि कि दोनों ही phones में आपको मिलता है full view display नेक्स आते है दोनों ही phones की processor पे तो Realme X में हमें मिलता है Snapdragon 710 based on 10 nanometer chipset जबकि Honor 9X में आपको मिलता है Kirin 810 जो कि बेस्टा 7 nanometer process पे और Kirin 810 की performance को अगर comparatively देखा जाए तो यह काफी close है to Snapdragon 730 या उसके slightly better भी है तो अगर performance-wise दोनों को compare की जाए Snapdragon 710 and Kirin 810 तो comparatively for extensive usage आपको better performance मिलेगा in Honor 9X extensions नहीं है क्योंकि हमने देखा है Snapdragon 710 की performance in Realme X और अगर बात की जाए gaming की या फिर day-to-day usage में कोई भी lag manifest नहीं की है और जैसे कि मैंने में मैंने की gaming में भी बहुत अच्छा performance था Realme X की तो अगर आप extensively gaming करते हो दोनों फोन्स को comparatively देखने पर better performance आपको मिलेगा in Honor 9X और क्योंकि इसकी chipset based है 7nm प्रोसेस पे तो definitely battery backup भी आपको better मिलेगा in Honor 9X अगर दोनों फोन्स की battery aspect को देखा जाए तो Realme X में आपको मिलता है 3,765 mAh of battery जबकि in Honor 9X आपको मिलता है 4,000 mAh of battery बैटरी थोड़ सी ज्यादा है Honor 9X में Honor 9X में भी हमें मिलता है fast charging की support लेकिन Realme X में है book charging जो कि mid segment price range में सबसे fast charger है और उसके साथ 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 दोनों ही phones में मिलता है USB Type-C port अब इन दोनों फोन्स की variants को अगर देखा जाए 9X में आपको मिलता है dedicated SD card slot यानि कि दो nano SIM card के साथ यहां पर SD card भी आप यूज कर पाऊगे लेकिन alternatively Realme X में आपको कोई dedicated SD card slot नहीं मिलता है यहां पर सिर्फ है दो nano SIM card की slot लेकिन इस phone की base variant में भी आपको काफी ज्यादा internal storage मिलता है 128 GB अब आते है दोनों फोंस की camera's पर तो specs wise दोनों फोंस की camera's काफी similar है लेकिन actual में कितना difference है वो nano 9X लाउंच होने के बाद ही हम देख पाएंगे कि actually कितना difference है दोनों फोंस की camera segment में लेकिन अगर specs को compare की जाए तो दोनों फोंस में आपको मिलता है 48 MP की rear facing camera और जो depth sensor है वो slightly different है यहल्मी एक्स में आपको मिलता है 5 MP की depth sensor जब कि onr 9x में है 2 MP की depth sensor यहल्मी एक्स की 48 MP camera में आपको मिलता है flagship level sensor जो है sony imx 586 जब कि onr 9x की 48 MP में कौन सी sensor है इसके बार में कोई भी confirmation नहीं है और यहां पर हमें aperture मिलता है f1.8 जब कि realmex में aperture मिलता है f1.7 अगर बात की जाए front camera की तो दोनों फोंस में मिलता है 16 MP की pop-off selfie camera onr 8x की बहुत सारी camera comparisons में ने की थी और हर एक photo में colors बहुत ही ज्यादा था और इसके साथ साथ 8x की portrait photos में भी बहुत ज्यादा contrast था और यहां कि onr 8x की थोड़ी बहुत issues था camera segment में वो इस बर सॉल्वी होगी in onr 9x OS में realmex में है colorway 6 जब कि onr 9x में मिलता है emotion UI जो है emui और out of the box दोनों फोंस आता है android 9 5 के साथ onr 9x के साथ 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 लांच होगा onr 9x pro भी पर यहां पर इन दोनों फोंस में बहुत massive differences नहीं है अगर आप प्रोसेसर को देखते हो तो वह भी same है दोनों फोंस में Kirin 810 और इसके साथ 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 डिजाइन भी आपको यहां पर से मिल रहा है with pop-up selfie camera और जो difference नहीं है और इन दोनों फोंस में वह है इन दोनों की दोनों की camera साथ बिन में onr 9x pro आपको मिलता है triple rear camera और जो 3rd lens आपको मिल रहा है और 9x pro में वह है एक wide-angle lens और इन दोनों पोंस में डिफरेंस में भी onr 9x pro में आपको मिलता है 8GB RAM variant with 128GB of internal storage और दूसरा है 8GB RAM variant with 256GB of internal storage इस phone की प्राइस लगबख है नियर अबार 22,000 इंगिन रुपीज और यहां पर अगर बात की जाए value for money की तो जस्ट वित एक्स्ट्र वाइगल लेंगल यह phone value for money तो definitely नहीं है RAM variant आपको बेटर मिल रहा है और storage capacity भी पर जो price range है वो काफी ज्यादा है जबकि इन दोनों phones पे बिल्कुल पर डिफरेंस नहीं है अगर आप देखते हो design को या फिर प्रोसेसर को आजकल 14-15,000 में हमें मिलता है triple rear camera जैसे कि आप देख सकते हो इन भी वो Z1 Pro हमें मिलता है triple rear camera वापर आमें wide angle lens भी मिलता है तो just for extra wide angle lens यहां पर pricing रखी गई है near about 22,000 जो की काफी ज्यादा है Conor 9X की pricing है 14,000 काफी value for money है जब कि alternatively Realme X की price है 16,000 यानि की 17,000 पर Honor 9X पर उतना ज्यादा value for money नहीं है तो दोस्तो यह था overall comparison between Honor 9X and Realme X और इन दोनों phones में से अगर आपको चाहिए better performance and better design आपके लिए value for money होगा Honor 9X पर अगर आपको चाहिए better display in display fingerprint scanner तो वो आपको मिलेगा in Realme X और अगर इन दोनों phones की price range को consider की जाए तो definitely जिस price range में Honor 9X वी है चायना में अगर उसी same pricing में यह phone launch होता है Indian market में भी तो definitely यह काफी value for money होगा as compared to Realme X performance आपको काफी अच्छा मिलेगा with Kirin 810 और इसके साथ साथ इस phone में आपको मिलता है glass panel यानि की premiumness तो definitely होगा in Honor 9X comparatively Realme X में आपको मिलता है AMOLED display तो display में काफी आगे है Realme X as compared to Honor 9X पर अगर price range के साब से compare की जाए थुरती higher pricing के साथ आता है Realme X जबकि अगर Chinese pricing में 1399 Chinese Yon converted in Indian rupees यह होता है 14,000 यानि की 14,000 इस price range में Honor 9X launch होता है Indian market में तो definitely यह phone होगा better value for money phone जो Honor 8X की pricing थी China में उसी pricing में ही Ajax में मिला था Indian market में भी तो यह हम definitely expect कर सकते कि 9X की Indian pricing भी होगा काफी close to Chinese pricing और दोस्तों भी नीचे कमें सेक्षिन में आप हमें बताइए कि क्या है आपकी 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 आउन 9X and 9X Pro और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंदा रहा है तो इस वीजियो को सदरूर लाइक कीजिए और माने चैनल को सब्सक्राइब करें आपसे फिर मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए do take care